राम राम भाई सरेयाने, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। कल से World Cup के वार्म अप मैचेस शुरू हो गए हैं। कल न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को, बांग्लादेश ने श्रीलंका को हरा दिया, जबकि साउथ अफ्रीका और अफगानिस्तान का वार्म अप मैच बारिश की वजह से हो ही नहीं पाया। जब से मार्टिन गुप्टिल का वह सीधा थ्रो डायरेक्ट स्टंप्स पर जाकर लगा था, वह स्टंप्स को नहीं हमारे दिल को छू गया। कई लोगों को लगता है कि धोनी आउट ना होते तो भी हम मैच हार जाते, लेकिन आखिरी ओवर जिमी नीशम को फेंकना था और दुनिया में चाहे कोई भी कुछ भी कर ले, धोनी भाई के फिनिशिंग स्किल पर डाउट ना करना। वह आखिरी World Cup था जिसमें हम World Cup जीतने के सबसे बड़े दावेदार थे। उसके बाद दो World Cup भी हो चुके हैं, लेकिन उनमें हम पहले से ही पिछड़े हुए हैं। वैसे भी चैंपियंस ट्रॉफी डब्ल्यूटीसी और T twenty world cup ICC में ही है, लेकिन जो रुतबा वनडे World Cup का है उसका कोई जोड़ नहीं है। हमें यह वाली ट्रॉफी जीते हुए 12 साल हो गए हैं। आज हम करेंगे Team India का प्रीव्यू। सबसे पहले बात करते हैं Team India के स्ट्रेंथ की। सबसे बढ़िया बात है हर खिलाड़ी का फॉर्म में होना। गिल, Rohit Sharma, Virat Kohli, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह, सिराज और शमी, केएल राहुल और श्रेयस अय्यर सभी के सभी ऐसी फॉर्म में है कि अकेले दम पर मैच जीता दे। हमारा टॉप ऑन ऑर्डर बढ़िया है, मिडिल ऑन ऑर्डर बढ़िया है, तेज गेंदबाजी और स्पिन गेंदबाजी भी बहुत बढ़िया है। यानी राहुल द्रविड़ ने सारे बॉक्स टिक कर रखे हैं और ऊपर से किस्मत भी हमारे साथ है। पिछले तीन World Cup उसे टीम ने जीते हैं जिसने वर्ल्ड को होस्ट किया है, और उस हिसाब से इस बार World Cup हम होस्ट कर रहे हैं। और पिछले दो World Cup ऐसी टीम ने जीते हैं जो रैंक वन थी और इस बार हम रैंक वन पर ही है। अब बात करते हैं Team India की कमजोरी पर। सबसे बड़ी कमजोरी जो हमें लगती है वह है लेफ्ट हैंड बल्लेबाज का ना होना। अगर हम मान के चले कि ईशान किशन प्लेइंग इलेवन का हिस्सा नहीं होंगे तो टीम के पहले लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज रविंद्र जडेजा होंगे, जो कि नंबर सेवन पर आएंगे। और जडेजा हमारी दूसरी समस्या भी है। जितनी बढ़िया बल्लेबाजी उनकी टी ट्वेंटी और टेस्ट में है, उतनी वनडे में नहीं दिख रही है। एक दिक्कत और है कि लोअर ऑर्डर के पास बैटिंग स्किल ना होना, इसी वजह से हमको अश्विन और शार्दुल ठाकुर को खिलाना पड़ेगा। एक और कमजोरी तो नहीं कह सकते, लेकिन चैलेंज रहेगा कि सबसे ज्यादा ट्रैवल करने वाली टीम हम ही होंगे। अब बात करते हैं हमारे प्रेडिक्शन की। हम तो यही चाहते हैं कि Rohit Sharma अपने हाथों में World Cup की ट्रॉफी उठाए, लेकिन हमारे चाहने से थोड़ी ना होता है। 2015 और 2019 में भी उठा ली होती अगर हमारे चाहने से होता तो। पिछले 10 सालों में सबसे बड़ी चोकर हमारी टीम की है। हम सेमीफाइनल और फाइनल में आकर मैच हार जाते हैं। क्या इस बार फाइनल के कद पर कर पाएंगे? यह तो वक्त ही बताएगा। लेकिन Team India को टॉप फोर में आराम से आ जाना चाहिए। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।